हेलो फ्रेंड फेमस टीवी सेरियल अनुपमा के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि देविकाव पहुचने वाली है समर और डिम्पल की शादी में और अनुझ की सचाई जान के देगी अनुपमा का साथ और बढ़ाएगी उसका होसला जी हाँ दोस्तों सुपरेट टीवी सीरियल अनुपमा के आगे आने वाले अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अनुझ और अनुझ और अनुपमा एक दूसरे से दूर हो चुके हैं तो वहीं अब उन दोनों की राहे एक दूसरे से बहुत जल्द जुदा हो होने वाली है अप शो के अपकमिंग ट्रैक में अब दूसरी तरफ आप देखने वाले हैं कि अब देविका की भी एंट्री होने वाली है समर और डिम्पल की शादी में जहां देविका जब आएगी और उसे पता चलेगा इन सब के बारे में कि अनुझ की आखिर क्या मजब पूरी थी वो क्यों नहीं आ पाया था उस दिन और अनुपमा को जब अनुझ की सारी सच्चाई पता चल जाएगी तो उसने अब क्या डिसीजन लिया है और उसे सुनकर एक बार तो देविका के भी होश उड़ जाएंगे तो वहीं अब फाइनली देविका अब अनुझ का नहीं बलकि अपनी बेस्ट फ्रेंड अनुपमा के फैसले में उसका साथ देने वाली है जहां देविका भी अब अनुझ से काफी गुसे में होगी और देविका अनुझ से कहने वाली है कि अनुपमा ने ये फैसला लेके अब बहुत अच्छा किया है क्योंकि तू भी को और अपने सपनों को इंपोर्टेंस दे रही है उनकी वैल्यू समझ रही है तो वहीं देविका अनुस से ये भी कहेगी कि तुम्हें तुम्हारे किये की सजा मिल रही है जो अनुपमा दे रही है अब शू के आगे आने वाले अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे क अब देविका करेगी अनुपमा को सपोर्ट और देविका अनुपमा से कहेगी कि अनु तुने अब बिल्कुल सही किया है और तेरा डिसीजन बिल्कुल सही है अनुच को छोड़ कर अपने सपनों को पूरा कर और अमेरिका जा वैल अप शो के अपकमिंग ट्रैक में आप रेखिंगे कि अब अनुपमा के सपनों को पूरा करने के लिए अब उसकी वेस्ट फ्रेंड देवी का उसका पूरा साथ देने वाली है तो वहीं वन्राज जब इन सब बातों को जानेगा कि अनुपमा ने फाइनली अनुच को खुद ही छोड़ दिया है तो उसके भी होश उ धरी की धरी रह जाएंगे अनुपमा को वापस पाने की तो वहीं जब काव्य से वन्राज को पता चलेगा कि वो अब प्रेगनेंट है और उसके बच्ची की मा बनने वाली है और जिससे सुनकर वन्राज को बहुत भड़ा जटका लगने वाला है और उसके होश उड़ेंग झाल